गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, हम लोग बिहार के संबंध में जो राज्य व्यवस्था यानी पॉलिटिकल सिस्टम देख रहे थे, उसमें क्या पढ़े थे? तो उसमें हम लोगों ने देखा था कि बिहार में राजनीतिक व्यवस्था में क्या क्या चीज़ होता है। उसमें हम लोग राज्यपाल के बारे में समग्र अध्ययन किए थे, यानी इससे पहले वाले वीडियो में देखिएगा, उसमें आपको राज्यपाल के बारे में समस्त जानकारी प्राप्त हो जाएगी। और आज हम लोग क्या देखेंगे, आज हम लोग विधानमंडल से शुरू करते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। बीपीएससी में जो बीपीएससी का मेन एग्जाम हो या प्री एग्जाम हो, तो बिहार से संबंधित क्वेश्चन तो उसमें आते ही हैं, और क्वेश्चन आते हैं तो पॉलिटी का भी आता है, या प्री हो या बिहार संबंधित कोई भी एग्जाम हो, उसमें बिहार के बारे में आपको जानना उतना ही आवश्यक है जितना कि देश के बारे में जानना है। तो आज हम लोग देखेंगे राज्य विधानमंडल। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ अड़सठ यानी आर्टिकल 168 के अनुसार प्रत्येक राज्य का एक विधानमंडल होगा, जिसमें राज्यपाल, विधानसभा एवं विधान परिषद, यानी विधान परिषद होने की स्थिति में, जैसे वर्तमान में अभी मात्र देश के पांच राज्यों में ही विधान परिषद है। जैसे कि लोग केंद्र में संसद में दो भाग, राज्यसभा और लोकसभा, इसी तरह राज्यों में दो सिस्टम, कौन दो, विधान परिषद और विधानसभा, और केंद्र में संसद तो राज्य में विधान मंडल। तो अभी विधान परिषद किस किस राज्य में है? तो उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, बिहार, महाराष्ट्र और तेलंगाना। तो कितना हो गया, एक दो तीन चार पाँच। अब जम्मू कश्मीर में क्यों नहीं? क्योंकि इसका बंटवारा हो गया और यह यूनियन टेरिटरी हो गया है, अतः जम्मू कश्मीर में विधान परिषद नहीं है। आंध्र प्रदेश तो इसमें था, लेकिन जो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं जगनमोहन रेड्डी, इन्होंने शुरू किया कि चलो हम अपने राज्य में तीन राजधानियाँ बनाएंगे। वह इनका कॉन्सेप्ट इन्होंने विधान मंडल के विधानसभा से तो पारित कर लिया, लेकिन विधान परिषद में इनके पास बहुमत न थी। क्यों? क्योंकि वहाँ पर तो पहले से ही, ये तो पहली बार सत्ता में आए हैं, यानी कि जो पहले से वहाँ पर सरकार में रहा होगा उसका बहुमत होगा, यानी चंद्रबाबू नायडू की पार्टी को वहाँ पर बहुमत था, अतः वहाँ पर यह पास न हो सका। और राज्य को अधिकार है कि विधानसभा को, कि जैसे कि राज्यसभा भंग नहीं हो सकता है या उसका अस्तित्व खत्म नहीं किया जा सकता, लेकिन विधान परिषद में एक कमजोरी है या उसको कम ताकत दिया गया है कि अगर विधानसभा चाहे कि विशेष बहुमत से अगर पारित कर दे संकल्प कि हमको विधान परिषद न चाहिए, तो वह विधान परिषद खत्म हो जाएगा। वही बात तो जगमोहन रेड्डी ने विधान परिषद को ही खत्म करने की अनुशंसा दे दी। तो अभी वर्तमान में मात्र पांच राज्यों में ही विधान परिषद है।
और अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के अनुसार भारतीय संसद किसी भी राज्य के लिए विधान परिषद की स्थापना या उसकी समाप्ति के लिए नियम बना सकती है। लेकिन ये शुरू कहाँ से होगा? तो शुरू विधानसभा में जब पारित कर दिया जाएगा संकल्प तो यह केंद्र में जाएगी और केंद्र एक्सेप्ट कर लेगी। के लिए संबंधित राज्य की विधानसभा द्वारा उक्त प्रस्ताव के लिए दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित होना चाहिए। याद कीजिए, दो तिहाई बहुमत से पारित होना चाहिए। और वर्तमान में पाँच राज्यों में विधान परिषद हैं। बिहार विधानमंडल यह भी दो सदन, यानी इसमें विधानसभा मतलब केंद्र में लोकसभा यानी कि यह लोअर हाउस, विधान परिषद यानी ऊपरी सदन यानी राज्यसभा का ही इसको शामिल है। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे विधान परिषद के बारे में। उड़ीसा बिहार विधान परिषद 7 फरवरी 1921 को अस्तित्व में आई थी। इसके प्रथम सभापति कौन थे बिहार विधान परिषद के? तो sir Walter Mande. Sir Walter Mande बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कभी पूछ दे तो शायद ही किसी को पता हो। बिहार के लिए उड़ीसा से अलग विधान परिषद का गठन कब हुआ? तो 28 मार्च 1936 को। क्यों? क्योंकि उड़ीसा अब अलग हो चुका था। भारत के संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर या वन सिक्स नाइन में राज्यों में विधान परिषद के गठन का उल्लेख है। संविधान के अनुसार विधान परिषद के सदस्यों की कुल संख्या विधानसभा के कुल सदस्य संख्या के एक तिहाई से ज़्यादा नहीं हो सकती है। यानी कल्पना कीजिए कि अगर किसी राज्य में 100 विधानसभा में सदस्य हैं तो विधान परिषद में सदस्यों की संख्या कितना होगा? एक तिहाई से अधिक नहीं, यानी कि तैंतीस से ज़्यादा नहीं हो सकता है। लेकिन कम से कम यहाँ देखिए, अगर जिसके पास 100 विधानसभा सीट है उसको नहीं होगा। क्यों? क्योंकि लिखा हुआ है कि कम से कम कम से कम 40 सदस्य होने अनिवार्य है। यानी कि जिसके विधानसभा में 120 सदस्य हैं उसमें ही विधान परिषद हो सकती है। लेकिन जम्मू कश्मीर में था क्योंकि उसके विधान परिषद में 36 ही संख्या थी। यह दूसरी बात है। बिहार विधान परिषद में सदस्यों की संख्या झारखंड बनने से पहले छियानवे थी, लेकिन वर्तमान में पचहत्तर है। यह एक अस्थायी सदन है जिसका विघटन तो नहीं हो सकता है, लेकिन इसको समाप्त किया जा सकता है। इसके प्रत्येक सदन सदस्य का कार्यकाल छः वर्ष का होता है और प्रत्येक दो वर्ष पर इसके एक तिहाई सदस्य सेवानिवृत्त हो जाते हैं। विधान परिषद का सत्र राज्यपाल द्वारा बुलाया जाता है। किसी एक वर्ष में इसका कम से कम दो सत्र होना आवश्यक है। कम से कम दो सत्र, मतलब इन दोनों एक सत्र और दूसरे सत्र के बीच में जो गैप हो वह छः महीने से अधिक का नहीं होना चाहिए। यानी एक सत्र के अंतिम दिन और दूसरे सत्र के प्रथम दिन के बीच छः महीने से ज़्यादा का समय अंतर नहीं होना चाहिए।
विधान परिषद के एक तिहाई सदस्य कैसे चुने जाते हैं? तो यहाँ देखिए, विधान परिषद का अगर एक तिहाई यानी एक बटा तीन भाग स्थानीय संस्थाओं जैसे नगर पालिका, जिला परिषद आदि के सदस्यों के द्वारा चुने जाते हैं। वहीं शेष का एक तिहाई तो यह कहाँ से आएगा? तो एक तिहाई सदस्य विधानसभा के सदस्यों के द्वारा चुने जाते हैं। एक तिहाई स्थानीय मतलब स्वशासी संगठन या जैसे कि नगर पालिका, जिला पंच परिषद आदि से या स्थानीय संस्थाओं द्वारा। एक तिहाई जो विधानसभा के सदस्य हैं वह चुनकर भेज देंगे। फिर प्लस अब बचना चाहिए था एक तिहाई, लेकिन जो एक तीन एक तीन मतलब ये दो तिहाई हो गया, अब बचा एक तिहाई शेष। तो इसमें एक बटा बारह भाग यह कहाँ से आएगा? तो यह सदस्य राज्य के उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों एवं कॉलेजों में कम से कम तीन वर्ष का अनुभव रखने वाले अध्यापकों के द्वारा एक बटा बारह। और जो शेष बचा एक बटा बारह, तो एक बटा बारह बराबर क्या? तो वैसे सदस्य जो बिहार के वैसे निवासी जो किसी विश्वविद्यालय से स्नातक हो और जिन्होंने जो यह उपाधि है कम से कम तीन वर्ष पहले प्राप्त कर ली हो, तो इनके द्वारा चुना जाएगा। और बचा कितना? तो शेष एक बटा छः भाग फिर बच बचता है अभी। तो शेष जो एक बटा छः सदस्य राज्यपाल के द्वारा कला, साहित्य, विज्ञान, सहकारिता तथा समाज सेवा के क्षेत्रों में राज्य की ख्याति प्राप्त व्यक्तियों से मनोनीत किए जाते हैं। मतलब एक बटा तीन कहाँ से? तो स्थानीय संस्थाओं, नगरपालिका, जिला परिषद आदि के द्वारा। मतलब कल्पना कीजिए कि कुल सीट कितना है, चलिए 120 मान लेते हैं, तो इसका एक बटा तीन कितना होगा? तो चालीस। तो चालीस कहाँ से आ गया? तो स्थानीय संस्थाओं, नगरपालिका, जिला परिषद आदि से। फिर एक बटा तीन, तो फिर जो शेष बचा चालीस। तो एक बटा एक चालीस कहाँ से आएगा? जो विधानसभा के सदस्यगण हैं वह इसको चुन देंगे। अब उसके बाद में यहाँ आ गया देखिए एक बटा बारह, यानी इसका बारहवां भाग, तो कितना होगा? बारह। तो चलिए प्लस हम लोग बारह जोड़ते हैं, देखते हैं सही क्वेश्चन होता है या नहीं। तो सॉरी, एक इसका एक बारहवां भाग है, दसवां भाग ना बारह होगा, बारहवां भाग कितना होगा? तो हाँ, तो कहाँ थे हम लोग? यानी कि चालीस विधानसभा से, चालीस वह स्थानीय शासन से, फिर एक बटा बारह भाग यानी कि दस व्यक्ति कहाँ से आएगा? अगर कुल सदस्य संख्या 120 है तो दस व्यक्ति चुन लिया जाएगा उच्चतर जो महाविद्यालय और कॉलेजों के जो तीन वर्ष का अनुभव रखने वाले अध्यापक यानी टीचर के द्वारा।
शेष एक बटा बारह भाग, यानी इसमें बारह से भाग दीजिए तो दस, तो दस व्यक्ति कहाँ से आएंगे? तो वैसे जो व्यक्ति जो स्नातक हैं और कम से कम तीन वर्ष पहले स्नातक का डिग्री धारण कर लिए हो तो वह दस व्यक्ति को चुन लेंगे। और बचा शेष एक बटा छः, यानी इसका एक बटा छः भाग, एक बटा छः यानी बीस, तो शेष इसमें बीस व्यक्ति बचा यानी बीस सदस्य, उसको कौन चुनेगा? तो राज्यपाल चुनेगा। तो हमारा इक्वेशन कितना हुआ? तो अस्सी, नब्बे, एक सौ, एक सौ बीस, यानी कुल एक सौ बीस सदस्यों का निर्वाचन हो गया। लेकिन आगे बढ़ते हैं, इसमें निर्वाचन तो सब नहीं हुआ। निर्वाचन कौन कौन हुआ? तो निर्वाचन मात्र दो यही ना हुआ, एक राज्यपाल इन्होंने मनोनीत कर दिया, बाकी सब तो निर्वाचित ही हैं। और राज्यपाल जो मनोनीत करते हैं वो कहाँ से आएगा? तो कला, साहित्य, विज्ञान, सहकारिता तथा समाज सेवा के क्षेत्र में राज्य के ख्याति प्राप्त व्यक्तियों से मनोनीत किए जाते हैं। जैसे राष्ट्रपति बारह सदस्यों को राज्यसभा में मनोनीत करते हैं, इसी तरह विधान परिषद में राज्यपाल एक बटा छः सदस्यों को मनोनीत करते हैं। विधानसभा का अधिवेशन आरंभ होने के लिए इसके कुल सदस्यों का एक बटा दस भाग या कम से कम दस सदस्य, लेकिन इसमें जो भी ज़्यादा हो का होना आवश्यक है। विधान परिषद के सदस्यों का सदन में वक्तव्य देने की पूर्ण स्वतंत्रता है एवं उनके द्वारा दिए गए किसी भी वक्तव्य के लिए किसी न्यायालय में किसी भी प्रकार का मुकदमा नहीं चलाया जा सकता है। विधान परिषद के सदस्यों को सदन का सत्र आरंभ होने के 40 दिन पहले एवं सत्र समाप्त होने के 40 दिन बाद के बीच में दीवानी मुकदमों के लिए बंदी नहीं बनाया जा सकता। यानी दीवानी सिविल राइट्स, ऐसा नहीं है कि वो किसी का खून कर देंगे मारपीट, उसको कहा जाता है फौजदारी। अगर फौजदारी मुकदमा हो तब तो उस राष्ट्रपति पर भी मुकदमा चलेगा, लेकिन अगर कोई दीवानी मामला है जैसे कि सामान्यतः संपत्ति संबंधित, तो वह लेट किया जा सकता है। विधान परिषद का सत्र राज्यपाल द्वारा बुलाया जाता है। एक वर्ष में इसका कम से कम दो सत्र होना आवश्यक है एवं एक सत्र के अंतिम दिन तथा दूसरे सत्र के प्रथम दिन के बीच छः महीने से ज़्यादा का अंतर नहीं होना चाहिए। और वहीं अब यहाँ आता है क्वेश्चन कि विधान परिषद के जो सदस्य बनेगा उसका एलिजिबिलिटी यानी योग्यताएं क्या क्या है। वह भारत का नागरिक हो एवं कम से कम तीस वर्ष की उम्र का हो। यहीं देख लीजिए, वोट देने का राइट अठारह वर्ष मेल और फीमेल के लिए, शादी करने का उम्र 21 वर्ष मेल के लिए और महिलाओं के लिए 18 वर्ष। यही किया जा रहा है कि महिलाओं को भी 21 वर्ष करने की व्यवस्था है। फिर एमपी या विधानसभा। लेकिन उससे पहले अगर स्थानीय स्वशासी क्षेत्र जैसे कि ग्राम पंचायत या नगर पंचायत में अगर आपको वोट में लड़ना है तो वो उसके लिए भी इक्कीस वर्ष काफ़ी है। अब आपको अगर प्रधानमंत्री बनना है या एमपी की चुनाव लड़ेंगे या मुख्यमंत्री बनना हो तो एमएलए का अगर चुनाव लड़ना हो तो उसके लिए आपकी आयु 25 वर्ष होना चाहिए। अगर आप राज्यसभा के सदस्य या विधान परिषद का सदस्य के रूप में चुनाव में जीतना चाहेंगे तो आपका एज तीस वर्ष होना चाहिए। राष्ट्रपति और राज्यपाल बनना हो तो आपकी एज पैंतीस वर्ष होना आवश्यक है। बस इतना ही याद कर लीजिए, यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। दूसरा, उसका नाम संबंधित राज्य की मतदाता सूची में हो, वह भारत या राज्य सरकार के किसी लाभ का पद धारण नहीं किए हो। लाभ का पद मतलब यह नहीं आता है कि राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री या मंत्री नहीं, इसको छोड़कर बाकी सब पद लाभ के पद आएंगे। वह पागल या दिवालिया न हो। चुनाव संबंधी किसी अपराध के कारण उसे विधान परिषद सदस्य चुने जाने के अधिकार से वंचित न कर दिया गया हो तो वह व्यक्ति विधान परिषद सदस्य बनने की योग्यताएं रखता है। अब आता है कि विधान परिषद जो है इसके कुछ कार्य होंगे, तो देखते हैं। वित्तीय कार्य, राज्य के वित्त मामलों की वास्तविक शक्तियां विधानसभा के ही पास होती है, जैसे कि बजट संबंधी बातें, रुपया पैसा वाला मान लेते हैं, तो उसमें इनको कोई अधिकार नहीं है। कोई भी धन विधेयक को पहले विधानसभा में पेश किया जाता है और विधानसभा में पास होने के बाद धन विधेयक को विधान परिषद में पेश किया जाता है। विधान परिषद इस विधेयक को जिस, जिस तरह संसद में राज्यसभा का अधिकार है उतना ही इनके पास है, मात्र यह चौदह दिनों तक रोक सकती है। यदि चौदह दिनों की अवधि तक विधान परिषद संबंधित विधेयक पर कोई कार्रवाई न करे या कोई संशोधन की सिफारिश न करे तो संबंधित विधानसभा को यह अधिकार है कि उस संशोधन को माने या न माने एवं विधेयक दोनों सदन से पारित समझ लिया जाएगा। दूसरा, विधायी कार्य, वो तो वित्तीय अधिकार था, मतलब कुछ नहीं था, एडवाइजरी कहिए। दूसरा है विधायी अधिकार। विधान परिषद में साधारण विधेयकों को पेश किया जाता है, यानी वित्त विधेयक को छोड़कर जो साधारण विधेयक होता है उसमें विधानसभा और विधान परिषद का लगभग इक्वल राइट है, लेकिन पूर्ण इक्वल राइट नहीं है। देखिए, विधान परिषद में साधारण विधेयकों को पेश किया जाता है, लेकिन विधेयक को राज्यपाल के पास भेजे जाने से पहले आवश्यक है कि उसे विधानसभा द्वारा पारित किया जाए। अगर कोई विधेयक विधानसभा द्वारा पारित किया जा चुका हो परंतु विधान परिषद में उसे कोई गतिरोध हो तो विधान परिषद उस विधेयक को नामंजूर कर सकती है, बदल सकती है या मैक्सिमम तीन महीने तक रोक रख सकती है। इसके बाद यदि विधानसभा इस विधेयक को विधान परिषद के लिए संशोधन के साथ या उसके बिना अगर पारित कर देती है तो विधेयक दोबारा विधान परिषद के पास भेजा जाएगा।
और इस बार यदि विधान परिषद विधेयक को पुनः मंजूरी न दे या ज़्यादा से ज़्यादा एक महीने तक रोक कर रख सकती है, तब भी यह विधेयक दोनों सदनों में पारित समझा जाएगा। यानी कि विधान परिषद मैक्सिमम तीन प्लस एक महीने यानी चार महीने तक ही किसी भी विधेयक को रोक सकती है। संवैधानिक अधिकार। भारत के संविधान के किसी संशोधन में विधान परिषद विधानसभा के साथ मिलकर भाग लेती है। अगर वह संशोधन विधेयक संबंधित राज्य के पास स्वीकृति के लिए भेजी जाती है हो तो राज्य का मंत्रिमंडल केवल विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। राज्य का मंत्रिमंडल किसके प्रति? विधानसभा। जैसे केंद्र में संसद में जो केंद्र प्रधानमंत्री परिषद है वह किसके प्रति? तो लोकसभा के प्रति। उसी तरह राज्य में विधानसभा के प्रति ही जो राज्य का मंत्रिमंडल है वह जिम्मेवार होगा। विधान परिषद मंत्रिमंडल को अविश्वास प्रस्ताव द्वारा नहीं हटा सकती है। आगे देखिए, विधान परिषद के सभापति एवं उपसभापति क्या क्या होंगे। ऐसा नहीं है कि जो विधान परिषद के सभापति होंगे वह राज्य में जो उप गवर्नर होगा वो होना चाहिए था। जैसे केंद्र में उपराष्ट्रपति राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं, लेकिन ऐसी, ऐसा कॉन्सेप्ट राज्यों में नहीं है। राज्य में जो विधान परिषद है उसका सभापति और उपसभापति दोनों उस विधान परिषद के सदस्य ही होते हैं। विधान परिषद के सभापति एवं उपसभापति का चुनाव संबंधित विधान परिषद के सदस्यों द्वारा किया जाता है। सभापति या उपसभापति की सदस्यों के द्वारा कम से कम चौदह दिन पूर्व सूचना देकर प्रस्ताव लाकर बहुमत के द्वारा हटाया जा सकता है। इनका वेतन राज्य की संचित निधि से दिया जाता है। लेकिन बात आती है अगर चौदह दिन पूर्व सूचना दे दिए तो क्या वो जो विधान परिषद है इसकी कार्रवाई में भाग लेंगे? हाँ लेंगे, लेकिन उस समय वह पीठासीन अधिकारी नहीं होंगे। वोट भी देंगे लेकिन वो कास्टिंग वोट यानी कि अंत में वोट नहीं देंगे। अगर मैच टाई होता है वह आरंभ में भी वोट दे देंगे, सबके साथ दे देंगे। तो आज हम लोगों ने क्या पढ़ा? तो आज हम लोग विधान परिषद के बारे में क्या क्या देखिए, तो यहाँ देखिए, आज हम लोग राज्य में जो विधानमंडल होता है उसका कहाँ ब्यौरा दिया गया है, तो आर्टिकल एक सौ अड़सठ में है कि राज्य में विधानमंडल होगा। वहीं वन सिक्स नाइन में दिया हुआ है कि जो विधानमंडल होगा उसमें एक विधान परिषद भी होगा। तो हम लोगों ने विधान परिषद के बारे में जाना। फिर हम लोगों ने यह जाना कि बिहार में सबसे पहले विधान परिषद के जो सभापति थे उनका नाम क्या था? सर वाल्टर मांडे थे। फिर हम लोगों ने यह भी जाना कि कितने राज्यों में विधान परिषद है, विधान परिषद में सदस्यों की योग्यताएं क्या क्या है, उनका चुनाव कैसे कैसे होता है, विधान परिषद का जो वित्तीय कार्य, विधायी कार्य, और संवैधानिक अधिकार तथा विधानसभा के सभापति एवं उपसभापति के बारे में जाना हम लोगों ने कि उनका कैसे कैसे चयन हो सकता है और उनको कैसे हटाया जा सकता है। इसके बाद अब हम लोग मिलेंगे तो अगले बार विधानसभा के बारे में पढ़ेंगे। तब तक धन्यवाद। आशा करते हैं कि यह प्रयास अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें।